So now what we are going to discuss is your format of process account. Sir sir process account बनता कैसा है, तो वो चीज़ें अब हम देखने जा रहे हैं आपके सामने, ठीक है जी। तो देखिए मेरी बात समझिएगा, सबसे पहले आप क्या बनाएंगे, सबसे पहले आपको बनाना है प्रोसेस अकाउंट, ठीक है जी। इसमें इनकर होने वाली सारी कॉस्ट आपके यहाँ पर आने वाली है, ठीक है जी। चल सबसे पहले कैसे बात करें, अच्छा यहाँ पे कॉलम दे रखे हैं आपको यूनिट्स और रुपीस के, आप चाहें तो यहाँ पे एक कॉलम और बना सकते हैं और वो क्या हो जाएगा आपका, that will be your cost per unit, ठीक है जी। वो कॉलम किसका हो जाएगा आपका, वो कॉलम हो जाएगा आपका कॉस्ट पर यूनिट का, ठीक है जी। तो यहाँ पे आपको एक कॉलम और बनाना है, that is for what, that is for your cost per unit का, ठीक है जी। चलिए तो units into cost per unit क्या आ जाएगा आपके पास, you will get your amount, ठीक है। अमाउंट हमारे पास सिंपल वे में आ जाएगी, ठीक है। चलिए किसी भी प्रोसेस में होने वाली सारी कॉस्ट, I am repeating, किसी भी प्रोसेस में होने वाली सारी cost that will come on your what, debit side, ठीक है जी। वो किस साइड में आने वाली है, वो डेबिट साइड में आने वाली है, क्योंकि खर्चे जो हैं हमेशा वो किस साइड में आते हैं आपके, वो डेबिट साइड में आते हैं, ठीक है जी। तो देखिए कैसे, टू मटीरियल, जो भी मटीरियल आपने क्या करा है, यूज करा है, that will come over here. कितनी प्राइस पे आपने परचेज करा, that will be what, that will be your unit, cost per unit. Here will have what, your units and here will come amounts, ठीक है। फिर हम बात करें यहाँ पे, here will come to wages, to expenses. Expenses direct indirect कैसे भी हो वो आपके यहाँ पे आने चाहिए, ठीक है जी। इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के लिए ऑल्दो वो बोल सकता है इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस जो है वो प्रोसेस वन में इतना बांटो, प्रोसेस टू में इतना बांटो, प्रोसेस थ्री में इतना बांटो। कहने की बात क्या है, ऑल दो वो आपको प्रोसेस वन, प्रोसेस टू और प्रोसेस थ्री के लिए मटेरियल कितना इनकर हुआ वो देगा, वेजेस कितनी इनकर हुई वो देगा आपको, एक्सपेंसेस कितने इनकर हुए हैं in respect of process one, two and three वो भी देगा आपको। बट कुछ खर्चे ऐसे होंगे जो कि क्या करे गए हैं, जो कंपनी एज अ होल के लिए इनकर करे गए हैं, जो कंपनी एज अ होल के लिए इनकर करे गए हैं, तो उन खर्चों को हमें क्या करना है, प्रोसेस वन में, टू में और थ्री में फिर बाइफर्केट करना पड़ेगा, डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा, बांटना पड़ेगा। तो उनको बांटे कैसे, तो बांटने का जिस बेसिस पे आपको, जिन जिस बेस पे आपको उन खर्चों को बांटना होगा, मैं आपको सीधी सी बात बता दूं, इनडायरेक्ट एक्सपेंस दे रखे होंगे, तो इनडायरेक्ट एक्सपेंस जो है वो किस जिस बेस पे आपको बांटना होगा, that also will be given to you in the question itself, ठीक है। वो चीज़ भी आपको आपके क्वेश्चन में मालिक दे रखी होगी, ठीक है। तो हमें उसकी टेंशन नहीं ले रही है। अगर वो बोलता है कि जी इनडायरेक्ट एक्सपेंस जो है वो वेजेस के रेस्पेक्ट में बांट दीजिए, तो वेजेस देखेंगे तीनों की कितनी है, प्रपोर्शनेट निकालो, प्रपोर्शन निकालना आता है, बड़े समझदार हैं आप लोग, तो प्रपोर्शन निकालना आपको आता ही है। इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस जो है वो उस प्रपोर्शन के बेसिस में बढ़ जाएंगे, ठीक है जी। फिर आता है आपके पास यहाँ पे बाय नॉर्मल लॉस। ओ तेरी माय गॉड, ये नॉर्मल लॉस क्या हो जाता है, ठीक है। देखिए नॉर्मल सी बात है, नॉर्मल लॉस एक कैसा लॉस है, नॉर्मल लॉस एक वो लॉस है जब आप कोई इनपुट लेके आए, ठीक है। जब आप नॉर्मल इनपुट लेके आते हो तो इनपुट जितना भी आप लेके आए वो पूरा का पूरा इनपुट आपका कभी भी यूज़ नहीं होता है, ठीक है जी। वो पूरा का पूरा इनपुट आपका कभी भी यूज़ नहीं होता। फॉर एग्जाम्पल जब आप ये रॉ मटेरियल लेके आए थे कपड़ा, ठीक है जी, that is what your fabric, जो क्लोथ आप लेके आए थे, तो आपको याद होगा जब ये इस डिपार्टमेंट में पूरा इनपुट आया, यस और नो, जब यहाँ पर आएगा तो ये कटिंग करेगा, इसने कटिंग करी, ये कपड़ा था इसके बाद इसने कटिंग करी, इसने एक ऐसा पोर्शन काट दिया, एक इसने ये पोर्शन काट दिया। तो जो ये साइड का आपका पोर्शन है, ये जो साइड का आपका पोर्शन है, क्या इससे आप दूसरा दोबारा कोई दूसरी शर्ट बना सकते हो क्या? नहीं, ये क्या हो गया आपका, ये यूजलेस हो गया। तो ये जो इनपुट है ये इन्हें पता है कि कैसा है, जो मेरा इनपुट है उसमें से मुझे कुछ क्या होने वाला है, लॉस होने वाला है। और ये कैसा लॉस है आपका, ये नॉर्मल लॉस है। सर नॉर्मल लॉस मतलब, नॉर्मल लॉस मतलब वो लॉस जिसके बारे में कंपनी को, इंडस्ट्री को पता है कि बिड़ू ये होने वाला है, ये होगा ही होगा, मैं कुछ भी करके इसको अवॉइड नहीं कर सकता। जब आप टेलर के पास जाते होंगे तो आप देखते होंगे कि बहुत सारी कतरन, कतरन बोलते हैं हम इसे, I got the word, क्या बोलते हैं, कतरन। तो इतनी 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 ऐसी ऐसी कतरन पड़ी हुई होती है उसके पास, यस और नो, ठीक है। तो ये जो चीज़ होती है ये क्या है आपका, ये आपका नॉर्मल लॉस है, क्योंकि उसे पता है ये चीज़ निकलनी ही है, यस और नो। क्या आप इनसे कुछ कपड़े बना सकते हो फिर से? ठीक है, तो आप वो मैन्युफैक्चर नहीं कर सकते हैं। तो ये जो है ये क्या है, नॉर्मल लॉस। अगर आपको पता है कि आपके इनपुट के साथ कुछ नॉर्मल लॉस होने वाला है तो वो नॉर्मल लॉस जो है वो आप कहाँ पे शो कर देंगे, you will show that loss के, के वेयर एट क्रेडिट साइड, ठीक है। वो लॉस जो है वो आप कहाँ पे शो करेंगे, you will show that loss at credit side, ठीक है। अब नॉर्मल लॉस के रेस्पेक्ट में मैं आपको चीज़ बताऊं, ठीक है, वो दे रखा देगा आपको फॉर एग्जांपल कैसे, मान लो 1000 यूनिट्स अगर हम इनपुट डालेंगे, if we are what, if we are introducing 1000 units, तो वो देगा आपको कि जो 5% है आपका वो क्या है, नॉर्मल लॉस है। तो 1000 का 5% कितना हो गया, हाँ जी कितना हो गया 5%, ये हो गया आपका 50। इट मीन्स जो 50 यूनिट्स हैं वो क्या होने वाली, ख़राब होने वाली, मतलब कि जो सही बन के निकलेंगी वो कितनी निकलेंगी, वो सही बन के निकलेंगी 950। वो सही बन के कितनी निकलेंगी, वो सही बन के निकलेंगी आपकी 950, ठीक है। तो ये जो 50 है ये क्या है आपका, this is your normal loss, this is what normal loss. अब क्या होता है, कभी-कभी ये जो नॉर्मल लॉस हुआ, ये दो तरीके के नॉर्मल लॉस होते हैं। नॉर्मल लॉस भी आपके कितने तरीके के होते हैं, there are two types of normal loss. पहला कौन सा वाला, जब आपको क्वेश्चन में इस नॉर्मल लॉस जो हुआ है, जो आपका नॉर्मल लॉस हुआ है, इसके लिए आपको रियलाइजेबल अमाउंट दे रखा है। क्या दे रखा है, रियलाइजेबल अमाउंट, मतलब कि ये नॉर्मल लॉस मार्केट में बिक सकता है, अगर बिक सकता है तो इसकी रियलाइजेबल अमाउंट आपको दे रखी होगी। मतलब क्या, जो मेरा नॉर्मल लॉस है वो मैं किसको बेचने वाला हूँ, वो मैं बेचने वाला हूँ कबाड़ी वाले को, तो कबाड़ी वाला मुझे कुछ ना कुछ इसके रुपए दे के जाएगा। मैं 50 यूनिट जो है वो क्या करूँगा, कबाड़ी वाले को बेचूंगा। तो मैं यहाँ पे फॉर्मेट में कैसे शो करने वाला हूँ, तो मैं फॉर्मेट में शो करूँगा यूनिट्स। कितनी यूनिट्स आई, 50, क्योंकि 50 यूनिट जो है वो क्या है आपकी नॉर्मल लॉस। अमाउंट कितना, मान लो रियलाइजेबल कितनी है, वो मुझे एक यूनिट के दो रुपये देने वाला है, कबाड़ी वाला मुझे एक यूनिट के दो रुपये देने वाला है, तो जी फिफ्टी इंटू टू कितना आ गया अमाउंट, अमाउंट आ गया हंड्रेड। तो यहाँ पे आप कितना अमाउंट शो कर देंगे, at this point you will show hundred, you will show hundred rupees, ठीक है। तो ये हुआ आपका नॉर्मल लॉस का treatment. Second thing is what, अगर, अगर आपको रियलाइजेबल अमाउंट नहीं दे रखी, रियलाइजेबल अमाउंट नहीं दे रखी मतलब, मतलब कि कबाड़ी वाला जो आपका जो नॉर्मल लॉस है वो कोई खरीदेगा ही नहीं, वो कोई खरीदेगा ही नहीं, तो खरीदेगा ही नहीं तो रियलाइजेबल अमाउंट कितनी है, जीरो है, यस और नो। तो उस केस में कितना अमाउंट हो जाएगा, यूनिट्स तो फिफ्टी रहेंगी, तो यूनिट्स आप अभी भी शो करेंगे कितना, फिफ्टी, अमाउंट कितनी, तो वो हो जाएगी जीरो, तो अमाउंट विल कम जीरो, ठीक है जी। तो ये आपकी नॉर्मल लॉस का आपका ऐसे ट्रीटमेंट होने वाला है, ठीक है जी। अब मेरी आप एक बात सुनेंगे बड़े ध्यान से, ठीक है। आप लोगों ने क्या कराया है जी, आप लोगों ने, आपको लगा कि ओहो गोवा की आजकल टी शर्ट जो है वो बहुत फेमस है, ठीक है जी। तो आप लोगों ने गोवा से क्या करी है, टी शर्ट्स मंगवाई हैं, ठीक है। यहाँ पे लगा हुआ है आई लव गोवा, ठीक है, आई लव गोवा। आपने कितनी टी शर्ट्स मंगवाई, मान लीजिए आपने टी शर्ट्स मंगवाई है वन थाउजेंड टी शर्ट्स, और इसके आपने पे करे हैं कितने रुपीस, इसके आपने पे करे हैं एटी रुपीस, ठीक है। मतलब कि आपने टी शर्ट्स मंगवाई हैं गोवा, और आप इसको बेचोगे कहाँ पे, आप गोवा की टी शर्ट्स को भेजोगे राजस्थान में, क्योंकि गोवा और राजस्थान ही ऐसी जगह है जहाँ पे लोग गर्मियों में सिर्फ, ठीक है, समझ गए होंगे आप। चलिए, तो जब आपके पास यहाँ पे टी शर्ट्स आई ट्रक में रख के, यहाँ पे ओ मैं निकला ओ गड्डी लेके, ट्रक में रख के जब आपके पास ये टी शर्ट्स आई तो आपने क्या देखा, हैला यहाँ पे तो सिर्फ मेरी कितनी टी शर्ट्स आई हैं, नाइन फिफ्टी टी शर्ट्स आई हैं, ठीक है। आप इस गोवा वाले बंदे को कितने की पेमेंट कर चुके हैं, आप इस गोवा वाले बंदे को, ये अटैची में से पैसे निकल रहे हैं, अस्सी हज़ार रुपये का आप इनको पेमेंट कर चुके हैं। राजस्थान वाला बंदा गोवा वाले को अस्सी हज़ार की पेमेंट कर चुका है। पेमेंट होने के बाद इसने क्या करा, ट्रक में सौ हज़ार टी शर्ट्स रखवा के इसके पास भेज दी। जब इसके पास टी शर्ट्स आई तो इसके पास टी शर्ट कितनी निकली, इसके पास टी शर्ट्स निकली नाइन फिफ्टी की। नाइन फिफ्टी सर क्यों, इसको पता था कि रास्ते में पचास टी शर्ट जो है वो ख़राब होंगी ही होंगी, मतलब कि इसे पता था कि जो पचास टी शर्ट्स हैं वो क्या है, मेरी नॉर्मल लॉस होने वाली है, ठीक है। <clears throat> अब बताइए क्या इसके पास कितने टी शर्ट्स आई, इसके पास टी शर्ट्स आई हैं सिर्फ नौ सौ पचास, पर इसके पास से पैसे कितने जा चुके हैं, पैसे तो इसके पास अस्सी रुपये जा चुके हैं। तो अगर मैं आपसे अब पूछूं कि बताएं आप मुझे कॉस्ट पर टी शर्ट, कॉस्ट पर टी शर्ट कितनी होने वाली है, I am asking कि कॉस्ट पर टी शर्ट कितनी होने वाली है, तो आप मुझसे ये नहीं कहेंगे ए हे अस्सी रुपये है मेरी कॉस्ट पर टी शर्ट। नहीं, आपकी कॉस्ट पर टी शर्ट अस्सी रुपये नहीं है, आपकी कॉस्ट पर टी शर्ट कितनी है, अस्सी रुपये।
जो आप क्या कर चुके हो, जो आप पे कर चुके हो एटी थाउजेंड रुपीज़। ये अस्सी हज़ार रुपये आपने कितनी टी शर्ट्स के लिए पे करे भाई, मेरे पास आई तो कितनी, नाइन फिफ्टी। मतलब कि ये जो पचास रुपये का मुझे चूना लगा है, इसका भी पैसा मैं किस पे रिकवर करना चाहूँगा, रिमेनिंग, रिमेनिंग टी शर्ट से इससे पैसा क्या करना चाहूँगा, मेरा वसूलना चाहूँगा। ऐसा नो, तो कॉस्ट पर टी शर्ट जितनी भी आपकी आ रही है वो आप कैलकुलेट कर लेना एक बार कितनी आ रही है, it will be more than eighty. ठीक है जी, तो ये है, तो this will be your new cost. Sir ये अचानक से ये बीच में कंसेप्ट कहाँ से आ गया, ये आपका जो बीच का कंसेप्ट है वो यहीं से निकल के आया है। ठीक है जी, यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, जस्ट सी, यहाँ पे आपके पास टोटल कॉस्ट आ गई है, यस और नो। यहाँ पर आपने जो टोटल कॉस्ट इनकर कर रखी है वो आपने टोटल कॉस्ट किसके लिए इनकर कर रखी है, वो आपने इनकर कर रखी थी वन थाउजेंड यूनिट्स के लिए, हमने एग्जाम्पल लिया था यहाँ पे, यस और नो। आपने जो यहाँ पे टोटल कॉस्ट इनकर कर रखी है, you have incurred this cost for one thousand units के लिए। ठीक है जी, चलिए नॉर्मल लॉस कितना हुआ आपको, नॉर्मल लॉस हुआ आपको फिफ्टी का। इट मीन्स व्हाट, जो भी आपकी रिमेनिंग जो होने वाली है, क्या चीज़ होने वाली है रिमेनिंग, जो भी आपकी रिमेनिंग कॉस्ट होने वाली है वो क्या हो जाएगा आपका, वो आउटपुट है। पचास का लॉस, बाकी नौ सौ पचास का तो हमने क्या बना दिया, आउटपुट बना दिया ना, ये सुनो, हज़ार यूनिट्स आई थी, पचास का लॉस होता है, पाँच परसेंट का लॉस होता है, फिफ्टी का लॉस हो गया, रिमेनिंग क्या हो गया मेरे आउटपुट। तो ये आउटपुट, अब इस आउटपुट के तो आ गए आपके पास नाइन फिफ्टी, पर इसकी कॉस्ट पर यूनिट क्या है, तो आपको हर प्रोसेस के बाद क्या निकालना पड़ेगा, after every process you have to calculate what, you have to calculate cost per unit. और वो कॉस्ट पर यूनिट कैसे निकलेगी आपकी, वो निकलेगी आपकी टोटल इनपुट कॉस्ट। क्या चीज़ बोली मैंने, मैंने बोली total input cost. Total input cost कितनी, जितनी भी आपने यहाँ पे कॉस्ट बिछाई है डेबिट साइड में, वो इसमें से मैं लेस कर दूंगा। लेस कर दूंगा क्या, लेस कर देंगे हम realisable value of normal loss. क्या लेस कर देंगे हम, हम लेस कर देंगे realisable value of normal loss. अगर आपको रियलाइजेबल अमाउंट दे रखी होगी तो अमाउंट कितनी आएगी, हंड्रेड। तो जो भी कॉस्ट होगी, जो भी आपकी कॉस्ट आएगी डेबिट साइड में से, उसमें से मैं हंड्रेड लेस कर दूंगा। अगर रियलाइजेबल वैल्यू जीरो है तो कितना लेस करेंगे आप, जीरो लेस करेंगे। ठीक है जी, तो total input cost minus realisable value of normal loss, total input cost minus realisable value of normal loss divided by total inputs. Total inputs कितने थे आपके, वन थाउजेंड के, और नॉर्मल लॉस कितना है आपका, फिफ्टी। तो इट मीन्स व्हाट, आपने जो कॉस्ट है वो कितनी यूनिट्स में निकाल ली है आपने, नाइन फिफ्टी यूनिट्स पे जो है आपने अपनी कॉस्ट निकाल ली है। And that's how we calculate cost per unit. तो जब हम बात करें यहाँ पर कि आउटपुट को किस पे रिप्रेजेंट करा जाएगा, तो यहाँ पे आपकी आ जाएगी नाइन फिफ्टी। कॉस्ट पर यूनिट कैसे निकलेगा जी, जैसे आप इस फॉर्मूले से उसको निकालेंगे and ultimately you will get your amount. ठीक है जी, तो this is what you process account number one.